Hello friends, good evening to all. I hope आप सभी अच्छे होंगे। मैं sonali singh आप सभी का फिर से स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर। और आज की इस वीडियो में मैं फिर से लेकर आ गई हूँ वन लाइनर, ठीक है। ये वीडियो का पार्ट फाइव है, इसका part one two three four अगर आप देखना चाहें लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, राइट। और आज हम करने वाले हैं फिर से one liner, ten important one liner, ठीक है। आज ctet Paper 1 देने वाले हैं, पेपर 2 देने वाले हैं, कोई सा भी पेपर अगर आप भरने वाले हैं इस बार जुलाई का, तो आपके लिए काफ़ी सारा इंपॉर्टेंट कंटेंट है। हमारे चैनल पे भी काफ़ी वीडियोस अवेलेबल है, तो आपको करना सिर्फ इतना है, चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए। बिना किसी देरी के करते हैं आज का ये वीडियो शुरू। जी, तो यहाँ पर आपको लिखा दिख रहा है child development and pedagogy, Hindi में कहें तो बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र, ठीक है। और यहाँ हम करने वाले हैं वन लाइनर, एक एक को मैं रीड करूँगी, लास्ट में आपको रिवीजन भी करवा दूँगी ताकि आप भूलें नहीं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर लिखा दिख रहा है तनाव एवं क्रोध की अवस्था है। आपको बताना है कौन सी अवस्था है जिसमें बच्चे में तनाव और क्रोध ज़्यादा पाया जाता है, तो वो होती है किशोरावस्था, याद रखेंगे। सेकंड है यहाँ पर बाल का विकास बालक का विकास का परिणाम है, ठीक है। यानी कि बालक का जो विकास होता है, डेवलपमेंट होता है, वो किसके आधार पर होता है, किसका परिणाम होता है, तो हम कह सकते हैं कि बाल विकास वंशानुक्रम व वातावरण की अंतःक्रिया का परिणाम है, ठीक है। थर्ड है यहाँ पर श्यामपट्ट पर लिखते समय सबसे महत्वपूर्ण है। तो श्यामपट्ट यानी कि ब्लैक बोर्ड या फिर आप कह सकते हैं ग्रीन बोर्ड और वाइट बोर्ड भी आजकल काफ़ी चलन में है। तो श्यामपट्ट पर लिखते समय सबसे महत्वपूर्ण क्या होता है, आपको पता होना चाहिए, लिखावट, ठीक है। अगर लिखावट अच्छी नहीं होगी तो बच्चे को समझ ही नहीं आएगा कि आप उस तक क्या डिक्टेट करना चाह रहे हैं, क्या उसको समझाना और पढ़ाना चाह रहे हैं। फोर्थ है यहाँ पर बालक के व्यक्तिगत अध्ययन की मनोवैज्ञानिक विधि है। कौन सी विधि है जिसमें कि बच्चे का व्यक्तिगत अध्ययन किया जाता है, तो एकमात्र ऐसी विधि है जिसमें कि बच्चे के व्यक्तिगत अध्ययन की मनोवैज्ञानिक विधि जो कहलाती है वो होती है केस स्टडी, ठीक है। इसको जीवन इतिहास विधि के नाम से भी जाना जाता है। अगर पेपर में आपसे पूछ लिया जाए कि जीवन इतिहास विधि किसे कहा जाता है, तो आपको बताना है कि केस स्टडी ही जीवन इतिहास विधि होती है। फिफ्थ है अधिगम के क्रम में कौन सी क्रिया बालक पहले करेगा, आपको पता होना चाहिए। जब बच्चा लर्न करना शुरू करता है तो वो सबसे पहले क्या करता है, आत्मसात, ठीक है। और ये जो टर्म है आत्मसातकरण, ठीक है, समायोजन, इसके ऊपर पियाजे ने काफ़ी कुछ कहा है। इसकी एक सेपरेट वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगी, आपको वहाँ से आइडिया हो जाएगा कि कितना इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है। जी, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, इस वीडियो को देख लीजिएगा। सिक्स पॉइंट है यहाँ पर, वह विधि जिसमें खंड व पूर्ण विधियों को एक साथ प्रयोग में लाया जाता है, ठीक है, तो उसे आप क्या कहेंगे, मिश्रित विधि, ठीक है। सेवेंथ है यहाँ पर स्वामित्व अधिगम शिक्षण विधि के प्रतिपादक हैं ब्लूम, ठीक है।
एट्थ है यहाँ पर संरचनावादी संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है? विलियम वुंट। आपको याद रखना है संरचनावादी किस संप्रदाय ने दिया, ठीक है, इसके प्रवर्तक कौन थे, तो आप याद रखेंगे विलियम वुंट। इसके बाद हमारा नाइन्थ है यहाँ पर थ्योरी ऑफ लर्निंग पुस्तक के लेखक कौन है। हिंदी में लिखा हुआ है तो आपको कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, ये लिखा है थ्योरी ऑफ लर्निंग, तो इसके लेखक कौन है? ई आर हेलगार्ड, याद रखेंगे। टेंथ है हमारा अधिगम के लिए सदैव सहायक अव्यय नहीं है, जो नहीं है वो आपको बताना है, उच्च चिंतन, ठीक है। यानी कि अगर कोई बच्चा लर्न करना चाहता है तो ज़रूरी नहीं कि उसकी जो थिंकिंग है वो काफ़ी हाई होनी चाहिए। आप हमेशा निम्न स्तर से शुरू करते करते चीज़ों को उच्च स्तर तक लेकर जाते हैं, चाहे वो आपका विकास हो, विकास की प्रक्रिया हो या फिर आपकी लर्निंग हो, ठीक है। तो इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो अब टाइम है रिवीजन का, रिवीजन फटाफट से कर लेते हैं, एक नज़र में देख लेते हैं सभी वन लाइनर को। तनाव और क्रोध की अवस्था कौन सी है? किशोरावस्था। बालक का विकास किसका परिणाम है? वंशानुक्रम और वातावरण की अंतर्क्रिया का। श्यामपट्ट पर जब भी आप लिखेंगे तो सबसे महत्वपूर्ण बात क्या होती है? लिखावट आपकी अच्छी होनी चाहिए। इसके बाद है बालक के व्यक्तिगत अध्ययन की मनोवैज्ञानिक विधि कौन सी है? केस स्टडी, इसको जीवन इतिहास विधि भी कहा जाता है। नेक्स्ट है अधिगम के क्रम में कौन सी क्रिया बालक सबसे पहले करेगा? सबसे पहले बच्चा करता है आत्मसात, ठीक है। वह विधि जिसमें कि खंड और पूर्ण विधियों को एक साथ प्रयोग में लाया जाता है वो कौन सी विधि होती है? मिश्रित विधि। इसके बाद हमने पढ़ा स्वामित्व अधिगम शिक्षण विधि के प्रतिपादक कौन है? ब्लूम। संरचनावादी संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है? William Wundt. Theory of learning किसने लिखी? ई आर हिलगार्ड ने। और अधिगम यानी कि लर्निंग के लिए हमेशा आपको जिस चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती है वो है आपका उच्च चिंतन, ठीक है। तो ये था इस सीरीज़ का पार्ट फाइव वीडियो, ठीक है। कल मैं लेकर आने वाली हूँ सिक्स पार्ट इसका। तो आपको करना सिर्फ इतना है, चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए।